ये फेस वॉश आपके चेहरे को सुंदर और शाइनिंग बनाता है, जिससे आपका चेहरा सुंदर और खूबसूरत दिखाई देता है। चलिए अब हम आपको इस फेस वॉश के बारे में बताते हैं। ये फेस वॉश एक दिन में कितनी बार यूज़ करना होता है, ये फेस वॉश स्किन पर किस प्रकार का स्किन यानी किस प्रकार के स्किन पर क्या समस्या रहती है, तब ये आप अपने स्किन पर अप्लाई कर सकते हैं, या फिर डॉक्टर के द्वारा ये कब अप्लाई करने के लिए ये फेस वॉश बताया जाता है। ये फेस वॉश कितने रुपए में आता है, ये फेस वॉश में क्या कंपोजिशन पाया जाता है, ये फेस वॉश का काम क्या होता है, ये फेस वॉश हमारे चेहरे पर किस प्रकार से काम करता है, इसके बारे में आज हम आपको पूरा डिटेल से हिंदी में जानकारी बताएँगे। जैसे कि आपको पता होगा, गर्मी के मौसम में अक्सर करके लोग बाहर निकलते हैं धूप में, तो धूप में जाने के कारण उनके चेहरे पे काफ़ी ज़्यादा आपने देखा होगा अजीब अजीब तरह से, एक प्रकार से तो हम कह सकते हैं कि उनके चेहरे पर धूप की वजह से लाली पड़ जाता है, और जैसे कि उनके चेहरे पर रिकारी सा पड़ जाता है, ये सनलाइट की वजह से जो उनके चेहरे पर अजीब तरह से उनका चेहरा हो जाता है, उससे काफ़ी ज़्यादा एडिटेशन सा महसूस होने लगता है। चेहरे पे आपने देखा होगा अगर वो ज़्यादा देर तक धूप में रहते हैं तो उसकी वजह से उनके चेहरे पर ब्लैक ब्लैक सा होने लगता है, छोटे छोटे दाने पड़ने लगते हैं। और जैसे कि अगर वो कहीं धूल कहीं धूल या फिर कहीं वैसे अगर कोई काम करते हैं या फिर महिलाएँ हैं जो वो कहीं काम करती हैं तो उसकी वजह से उनके चेहरे पर बहुत ज़्यादा एक प्रकार से समस्या आ जाता है। तो इन सारी समस्याओं को ये ठीक करने का काम ये फेस वॉश करता है। ये फेस वॉश आपके चेहरे को गोरा करता है, चेहरे पे शाइनिंग लाता है, जिससे जो आपका चेहरा है सुंदर और अच्छा दिखाई देता है। ये सनलाइट की जो किरणें हैं उससे भी ये आपको एक प्रकार से फ़ायदा करता है, यानी अगर जो आपकी सनलाइट की किरणें हैं वो आपके चेहरे पे पड़ती हैं, उससे जो आपके चेहरे की शाइनिंग है या फिर ग्लो है उस पर काफ़ी ज़्यादा दिक्कत और समस्या आ जाता है। तो इन सारी समस्याओं को ये जो फेस वॉश है ये ठीक करने का काम करता है। ये फेस वॉश काफ़ी अच्छा फेस वॉश होता है। और जैसे कि अब जो महिलाएँ या फिर जो पुरुष धूप में जाते हैं या फिर धूप में काम करते हैं, काम करने की वजह से जो उनके चेहरे पे धूप जो पड़ता है उनके चेहरे पे एक तरीके से बहुत ज़्यादा कड़ा कड़ा सा चेहरा एकदम महसूस होने लगता है। चेहरे पे ऐसा लगता है कि जैसे धूल मिट्टी चिपक गया है, या फिर हम कह सकते हैं चेहरे पे रिकारी सा पड़ जाता है। जो चेहरे की एक प्रकार से लेयर होती है, फर्स्ट जो चमड़ी होती है एक प्रकार से हम आपको बताते हैं, वो चमड़ी भी कई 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 बार आपने देखा होगा जब फटने लगता है, उसमें रिकारें पड़ने लगती हैं। तो इन सारी समस्याओं को ये फेस वॉश एकदम ठीक कर देता है। ये फेस वॉश काफ़ी अच्छा फेस वॉश होता है। और जैसे कि अगर किसी के चेहरे पर कील मुहासे, पिंपल्स या फिर एकनी की समस्या रहती है, आपने देखा होगा यदि किसी के चेहरे पे स्टार्टिंग यानी फर्स्ट स्टेज से अगर उसके चेहरे पे कील मुहासे या फिर पिंपल्स या फिर एकनी की समस्या रहती हैं तो इन सारी समस्याओं को ये ठीक करने का काम करता है। आपने देखा होगा अक्सर करके जो पिंपल्स और एकनी की समस्या रहती है, ये समस्या चौदह साल से लेके पंद्रह साल, सोलह साल, सत्रह साल, अट्ठारह साल, बीस साल, बाईस साल तक।
पिंपल्स और कील मुहासे की समस्या ये फेस पे लगातार कंटिन्यू लग निकलता रहता है। आप बहुत सारे जेल, बहुत सारे क्रीम, बहुत सारे फेस वॉश लगा लेते हैं, उससे आराम नहीं मिलता है। तब डॉक्टर के द्वारा ये परचेस किया जाता है। ये आप अपने चेहरे पर फेस वॉश इस्तेमाल करने के लिए डॉक्टर के द्वारा बताया जाता है। ये फेस वॉश काफ़ी अच्छा फेस वॉश होता है, यानी एक प्रकार से कील मुहासे, दाग धब्बे, पिंपल्स, एकनी जैसी समस्याओं को अगर फर्स्ट स्टेज से ये प्रॉब्लम है तो ये समस्या इन सारी समस्याओं को ठीक करने का काम करता है। पिंपल्स और एकनी की समस्या में क्या होता है कि चेहरे पर छोटे छोटे दाने पड़ जाते हैं। ये दाने एक जगह से दूसरी जगह, दूसरी जगह से तीसरी जगह, यानी पूरे फेस पर आपके दाने पड़ जाते हैं। उससे आपका जो चेहरा एकदम भग्गा भद्दा दिखाई देने लगता है। चेहरे पर एकदम धब्बे धब्बे सब पड़ जाते हैं। कई बार आपने देखा होगा कि चेहरे पर एक तरीके से पिंपल्स और एकनी की प्रॉब्लम ठीक हो जाता है, उसकी वजह से भी चेहरे पर दाग धब्बे की प्रॉब्लम रहता है। तो इन सारी समस्याओं को ये ठीक करने का काम करता है। ये आपके चेहरे को गोरा करता है, सुंदर बनाता है, चेहरा खूबसूरत बनाता है, जिससे आपका चेहरा सुंदर और खूबसूरत और अच्छा दिखाई देता है।
चलिए।
ये हम आपको बताते हैं ये फेस वॉश आप अपने चेहरे पर कैसे अप्लाई करें। जैसे कि ये फेस वॉश आप अपने उंगली में निकालें, निकालने के बाद में आप अपने फेस पर ये फेस वॉश पूरे फेस पर लगाएँ। लगाने के बाद में दो से तीन मिनट या फिर चार मिनट आप या फिर पाँच मिनट तक आप अपने फेस पर इसे मॉइस्चराइज करें, यानी अपने फेस पर इसे हल्के हल्के हाथों से पूरे फेस पर लगाएँ। लगाने के बाद में आप दो से तीन मिनट बाद आप पानी से अपना मुंह धुलें। धुलने के बाद में आप अपने फेस को साफ तौलिया में पोंछें। उसके बाद में आपको धूप में 20 से 30 मिनट आपको धूप में नहीं जाना है। चलिए अब हम आपको इस फेस वॉश के साइड इफ़ेक्ट के बारे में बताते हैं कि इस फेस वॉश का क्या-क्या साइड इफ़ेक्ट देखा गया है। जैसे कि इस फेस वॉश का कोई भी खास साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है, बट अगर ये फेस वॉश आपको आप यूज़ कर रहे हैं और यूज़ करने के बाद में अगर आपके फेस पर रेडनेस की समस्या हो जाए या फिर आपके फेस पर ईचिंग की समस्या होने लगे, खुजली की समस्या हो या फिर इसके सिवा लालिमा पड़ जाए तो ये फेस वॉश तुरंत बंद कर दें और अपने डॉक्टर या pharmacist से आप तुरंत संपर्क करें। चलिए अब हम आपको बताते हैं ये फेस वॉश का रेट कितना होता है, यानी इसकी एमआरपी कितनी होती है। जैसे कि इस फेस वॉश का जो आपका रेट होगा ये बड़े में पैक में भी आता है, छोटे में भी आता है। जैसे कि ये आपको साठ रुपये में, साठ से पैंसठ रुपये में मिल जाएगा और जैसे कि बड़ा वाला आपको अस्सी से पचासी रुपये में मिल जाएगा। ये फेस वॉश काफ़ी अच्छा फेस वॉश होता है। ये फेस वॉश आपको दिन में तीन से चार बार यूज़ करना होता है या फिर आप दिन में दो बार भी यूज़ कर सकते हैं। आप अपने फेस पर अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा यदि आपको और कोई दिक्कत और कोई समस्या है तो एक बार अपने डॉक्टर या pharmacist के पास आप जाएं, आप अपनी दिक्कत परेशानी बताएं। उसके बाद में कोई दवा, कोई भी मेडिसिन, कोई भी फेस वॉश लें। कभी भी आप कोई भी दवा, कोई भी मेडिसिन खुद से उपयोग ना करें।